Hey everyone, welcome back to mini garden. Friends, कैसे हो आप सब लोग? I hope सब अच्छे होंगे, खुश होंगे। तो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है हमारा इस snakeplant के बारे में। तो snakeplant हम अपने घरों में क्यों लगाते हैं और दूसरा ये airpurifierplant है और हम इसके क्या टिप्स के बारे में बात करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो फ्रेंड, जो भी आप मेरे चैनल पे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक शेयर कमेंट ज़रूर से करना। तो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो जैसे आपको पता है ये snakeplant sensivera भी बोलते हैं, इसमें कई वैरायटी आती हैं, येलो शेड में, ग्रीन में और ड्रैगन में। जैसे ड्रैगन शेप होता है वैसे भी आती है। ये छोटा sensivera है, ये ज़्यादा इसकी हाइट नहीं होती और ये धनुष तलवार की तरह होता है। इसकी हाइट ज़्यादा से ज़्यादा तीन या चार फुट तक जाती है। ये भी मैंने कटिंग से ग्रो कर रखा है। तो फ्रेंड, देसी वैरायटी, हाइब्रिड वैरायटी, कई snakeplant आपको नर्सरी में मिल जाएंगे। तो इसको एक बेबी से कई plants भी बना सकते हो। तो जैसे देखिए ये बहुत सारे शूट्स आ रहे, तो आप इसमें से कई प्लांट तैयार कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, पहले हम बात करते हैं इसकी कटिंग की। तो आप जब भी कटिंग लगाई तो फ्रेंड इसकी जो छोटी सी एक पफ लोगे, अगर पफ लोगे तो पफ से आप लगा सकते हो, कटिंग लोगे तो आप इसको पानी में प्रोपोगेट कर सकते हो। पानी में एक कटिंग आप लगा दोगे तो वहीं से छोटे छोटे रूट्स आने लग जाएंगे, वहीं से आप एक snakeplant आने लग जाएगा। और फ्रेंड, इसको मिट्टी में भी ग्रो कर सकते हो, बहुत ईजी से ये बहुत ईजी से ये लग जाता है। मिट्टी में भी आप बालू मिट्टी, रेत जो होती है उसमें लगाओगे तो बहुत ईजी से ये लग जाता है। बट फ्रेंड, आप मिट अगर आप इसको कटिंग लगाओगे, इसमें एक प्रॉब्लम है, अगर आप रेत से लगाओगे ना तो सेम कलर नहीं निकलेगा। जैसे आप देख रहे हो मेरे snakeplant में येलो धारियां हैं, इसमें धारी नहीं आएगी। ये जंगली एक ग्रीन कलर का snakeplant है, जंगली होता है ग्रीन कलर का, वो वो वैरायटी निकलेगी। जैसे धारी होती है सेम धारी वैसी नहीं निकलती। तो कटिंग से बस यही प्रॉब्लम होती है, आपका snakeplant लग जाएगा पर सेम टू सेम वैसा नहीं होगा। अगर आपको सेम यही चाहिए तो इसके बेबी पफ निकलते हैं, आप उससे मल्टीप्लाई कर सकते हो, एक प्लांट से कई प्लांट वैसे ही लगा सकते हो। तो फ्रेंड फ्रेंड कटिंग से आप इस तरह लगाइए या फिर बेबी पफ लगाइए। और फ्रेंड इसकी बात करते हैं पॉटिंग मिक्स के, जो मिक्सचर हम बनाएंगे मिट्टी का, तो इसमें जैसे कि थर्टी परसेंट आपने मिट्टी लिया तो ट्वेंटी परसेंट गोबर खाद, ट्वेंटी परसेंट आप बालू मिट्टी लीजिए, क्योंकि ये जो है ये वेल ड्रेन मिट्टी इनको ज़्यादा पसंद है और ये भुरभुरी मिट्टी बहुत अच्छा हो जाता है। तो फ्रेंड्स इसको मिट्टी यही पसंद है, आप इस मिट्टी में आप लगा सकते हो तो बहुत ईजी से ग्रो हो जाता है। और हम बात करते हैं अब लोकेशन की। इसका लोकेशन फ्रेंड जैसे कि आप ब्राइट लाइट जहाँ आती हो, वैसे तो ये फ्रेंड धूप में भी लग जाता है, धूप में आप रखोगे, पर धूप में रखने का मेन कारण ये है कि बस इसका जो कलर होता है ना बहुत डल हो जाता है। जैसे इसमें बहुत अच्छा ग्रीन और शेड आते हैं ना, ये बहुत ब्राइट लाइट सा हो जाएगा, मतलब बहुत हल्का कलर हो जाएगा इसमें। में धूप अगर तेज़ धूप में रखोगे तो यही कारण होता है। अगर इंडोर रखोगे आप इसको बेडरूम में, किचन में, सिटिंग रूम में, कहीं भी रखोगे बहुत ईजी से सर्वाइव करता है और बहुत ही प्यारा। और ये फ्रेंड हवा को शुद्ध करने वाला पौधा है। तो फ्रेंड्स इसको हवा को शुद्ध करने वाला ये पौधा है, बहुत अच्छा है, आप कहीं भी इसको रख सकते हो।
और फ्रेंड बात करते हैं इसकी fertilizer की। अब तो जो fertilizer आप महीने में एक बार दोगे तब भी चलेगा, आप कोई सा भी इसको fertilizer दे सकते हो, वर्मी कंपोस्ट, गोबर खाद, लिक्विड fertilizer में ऑर्गेनिक fertilizer आप घर में बना के भी दे सकते हो। और फ्रेंड बात करते हैं इसके पानी की, तो पानी हमेशा इसको देख के दीजिए। अगर इसको ज़्यादा ओवर वाटरिंग के कारण इनकी जो रूट्स होती है ना वो बहुत जल्दी गलने लग जाती है। तो पानी में आप अधिकतर पानी दोगे तो फर्टिलाइज़ करके जब देते हो महीने में एक बार तब दीजिए। अगर आप इसको जैसे कि बहुत से शहरों में होते हैं, ऑफिस जाते हैं, सुबह जाएंगे तो शाम तक आएंगे, पौधा तब भी नहीं मरेगा, क्योंकि ये इसको वीक में एक बार पानी दोगी तब भी ये चल लेता है। और दूसरा जैसे तीन से चार दिन कोई बाहर रहता है तो पानी नहीं दे पाते तब भी ये पौधा नहीं मरेगा, टेंशन मत लेना, ये पौधा नहीं मरने वाला, ये बहुत अच्छा प्लांट है। आप एक बार जैसे पानी देखो चार दिन पाँच दिन बाद भी नहीं दोगे तब भी नहीं मरेगा। तो आप इसके पानी भी हमेशा चेक कर चेक करके ही दीजिए। तो फ्रेंड्स यही है इस snakeplant के केयर टिप्स के बारे में। आप इसको फॉलो कीजिए तो आपका प्लांट बहुत हरा भरा और घना हो जाएगा। आप एक प्लांट से कई प्लांट भी तैयार कर सकते हो। तो फ्रेंड्स ये मैंने केयर टिप्स के बारे में बताया, आप इसको फॉलो कीजिए, आपका प्लांट बहुत अच्छा रहेगा। तो फ्रेंड्स कैसी लगी मेरी ये video, please friend like share comment जरूर से करना, और जो भी मेरे चैनल पे प्लीज़ नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नए वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में किसी नए plants के साथ केयर टिप्स के बारे में। जब तक के लिए फ्रेंड बाय, टेक केयर।